तो दोस्तों यहां पर गुफा जैसी भी है हम लोग अभी गुफा के अंदर जाएंगे ठीक ऐसा लग रहा है ना कश्मीर की वादियों में राजबहिया सर्जीकल स्ट्राइक है तो नमस्कार दोस्तों राजबहिया ब्राजील वाले में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक सौगत है दोस्तों यहां देखिए आप अभी हम अपने दोस्तों के साथ यहां पर आये हैं जो लागोवा जो एरिया है रियो का और हम यहां से जा रहें एक पार्क है लाजी पार्क करके है अब कैसे प्रनाउंस करना है वह आप ही लोग देख लो पार्क लागी करके है वहां जाने वाले हम लोग और काफी है यह अपनी मम्मी के साथ इंडिया का टूर करके हैं अभी कुछ दिन पहले को मिन से उनका एक्सपीरियंस भी पूछेंगे और पार्क भी देखेंगे कैसा है अनुछ अब पूछे कहां पर है उनों ने बता है यह जगए तो आज यह जो हमारे मित्र है यह लोग हूंने Municipality के साथ तो मैंने तो मैंने का है निन से मिलते थे हैं और मैंने मुझे बताया दहीं है मैंने का हां मिलेंगे जरूर मिलेंगे तो इनके साथ मैं पर आया हूँ और काफी अच्छे हैं ये दौनों अराम सपना भी हम लोग घोमेंगे जैसे ही पार्क आता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ फिर अभी रास्ते में हम लोग तो दोस्तों हम लोग यहां पर आ चुके हैं ओके यहां पर दिखा हुआ है यह बोटैनिकल गार्डन भी है और वो भी है तो यहां हम जाके देखें यह कैसा है यह आपके हैं बसक्ति जैंश क्योंश सिम्स है यह सो के दापरा वेरो क्रिस्टो है देंट और है मैं तो दोस्तों हम लोग यहां अंदर है मैं जो भी होगा दिखाऊंगा यहां तो क्या पेड़ी पेड़ें बहुत सारे तो पेड़ पेड़ दिखाने का मतलब नहीं है और कु अच्छोर मैं देखाता हूं होगा धूका के लोगोगे पहले में लोगिवा विजादान का मैं लोग डीम्रो लोगेवा है वेजाणगे नहीं है मैं बेड़को जाएब देग ध्याएब डिक्वाज़् आउगें डीक्ष औरूब पोर्ण शु पा अंदानो मैं पेड़ें तो दोस्तों हम यहां पर आ चुके हैं देख सकते हैं कितना अच्छा है यह मुझे ऐसा लग रहा है पुर्टगालियों के जमाने का है वो से तगोस्तान दो जमाइस के बॉन तो हमारे जो दोस्त है ना उन्हें भी पसंद आया है ठीक है तो हम देख सकते हैं बहुत बढ़ी यह मुझे पुराने जमाने का ही लग रहा है यहां पे पारक भी है दोस्तों सामने अगर आप पिकनिक मनाना चाहते हैं रियो में तो यह बहुत अच्छी जगह है पिकनिक बनाने के लिए पिकनिक मनाने के लिए सौरी अपना सामान वामन लेके आके यहां सामने जो पार्क है यहां पर बैठ सकते हैं बहुत बहुत सारी जगह है यहां पर यह आप देख सकते हैं एंट्री है यहां पर कुछ खाने पीने को भी है तो दोस् कोई शॉप भी है हां पर कि देखो क्या ब्यूटिफुल जगह यह है यह देख सकते हैं आप कि यह जो पॉइंट है कि यह पॉइंट पर मैंने बहुत सारे लोगों को फोटो के चाते हुए देखा है पर फिर जो है बहुत ही सुन्दर जगह है इस पॉइंट पर बहुत सारे लोगों को पोटो के चाते हुए देखा है मैं बहुत ज्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगा मेरे दोस्तों को भी टाइम दाना तो उनको लगे गा क्या यार बेशरा मान में हमको लेके आया वीडियो बना रहा है ना तो आप लोग समझ सकते हैं आप लोगों को थोड़ा पहु तो दोस्तों कमेंट करके बताओ आपको कैसा लग रहा है और हम लोग अभी यहां से बाहर जाएंगे फिर मैं आपको दिखाता हूं और बाहर क्या है कर दो एक्या है खे बाहर करो जाख है अब्द淇लिवा कि आपकी आदे बिदे धर दिवार यदेगारा हूँ कि यृ घएर भाहर हॉत कर सके0 को chi चास्ट बाला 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 तो दोस्तो कमेंट करें आपको कैसा लग रहा है बस यही है एक जो है देखने लायक और फोटो निकालने लायक और यहां पर कुछ नहीं है फिर यहां जो मैंने पार्क दिखाया था या फिर यहां भी है रेथ है यहां पर फिर यह जगह यहां आके आप अपना पिकनिक मना सक सकते हैं डरी व Charlize footage किसी का package का प्रांण चल रहा है वहां पर दरी वरी लगी यह हमारे टाओ के लाग पार्ख है रिवर जनेरो के लागवा आ काकूप यहां से आप टैक्सी पगड़ सकते हैं तो दोस्तों यहां पे ना गुफा जैसी भी है ओके हम लोग अभी गुफा के अंदर जाएंगे कि अब्राजियों चामा लोग यहां यहां अनन्द उठा रहे हैं चड़ रहे हैं कि यहां आप देख सकते हैं लोग यहां अनन्द उठा रहे हैं चड़ रहे हैं तो दोस्तों मेरा फ्रेंड बोल रहा था कि गुफा के अंदर पानी भी है मैं तो देखो कैसा लग रहा है यह वही पार्क है उसके अंदर गुफा है ठीक है ऐसा लग रहा है ना वहीं कश्मीर के वादियों में राजबहिया हां सर्जीकल स्ट्राइक है ठीक है थोड़ा-थोड़ा मजाग करते रहे तो आप लोगों के साथ हैं और यहां यहां यहा और दोस्तों यार आप किसी ने कमेंट किया था पिछले वीडियो पर कि राजबहिया आप कहीं यही वीडियो फिल्म का रिव्यू बनाया यूटूब रिवाइंड बनाया और अभी वाकिंग का वीडियो डाला तो कहीं घूमने का वीडियो तो आई नहीं रहा तो भाईयो यह गुफा से हम लोग जो है बहार आगा है और अभी आगे जाएंगे तो दोस्तों यहां पर लोग फोटो ग्राफी के लिए भी आते हैं वो जो अंदर आपने देखा ना फोटोग्राफिक लिए मस्ट बैग्राउंड हो ओके और यहां बहार भी अच्छा है तो यहां पर झाल झाल